नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं Jammu Ladakh vision के साथ। इस समय रात के करीबन 11 बजे हैं और इस समय आपको आपके साथ लाइव जुड़ने का एक बड़ा मकसद है, क्योंकि एक बड़ी ब्रेकिंग खबर जो है वो कश्मीर घाटी से आ रही है। अभी तक कश्मीर घाटी आतंकवाद और फिर कोरोना की महामारी से जूझ रही थी। अभी कोरोना से हम उबरे ही नहीं थे कि आतंकवाद का एक और प्रहार कश्मीर घाटी पे हुआ है। आतंकियों ने बीजेपी के एक लीडर की हत्या जो है वो कर दी है। राकेश पंडिता बीजेपी के कार्यकर्ता, बीजेपी के लीडर, साउथ कश्मीर के त्राल इलाके के रहने वाले, जिनकी हत्या जो है वो आतंकियों की तरफ से आज शाम श्रीनगर के साउथ कश्मीर के इलाके में, कश्मीर के साउथ कश्मीर के इलाके में की है। जो जानकारी मिलती है उसके मुताबिक आज शाम को तीन अनआइडेंटिफाइड जो गनमैन हैं उन्होंने राकेश पंडिता, जो म्युनिसिपल काउंसलर हैं टाउन के, उन पर अंधाधुंध गोलीबारी की और उस समय उनकी निर्मम हत्या कर दी जब वो अपने एक दोस्त के घर, जो कि त्राल फाइन में रहता है, अपनी बेटी के साथ वहां पर उससे मिलने के लिए गए हुए थे। जब वो वापस आ रहे थे तो आतंकियों ने घात लगाकर उन पर हमला किया और हमला कर कर उनकी हत्या कर दी। आतंकियों की तरफ से की गई फायरिंग में उनकी बेटी जो है वो गंभीर रूप से जख्मी बताई जा रही है। बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने, बीजेपी के लीडर्स ने इस निर्मम हत्या की कड़े शब्दों में निंदा की है। सबसे पहले हम आपको उनकी तस्वीर दिखा देते हैं। ये अगर आप तस्वीर देखेंगे तो ये तस्वीर जो है ये है राकेश पंडिता की, जो एक काउंसलर थे और इनकी निर्मम हत्या जो है आज कश्मीर घाटी के अंदर, कश्मीर घाटी का त्राल इलाका जो साउथ कश्मीर का इलाका पड़ता है, वहां पर इनकी निर्मम हत्या जो है वो आतंकियों की तरफ से की गई है। और आतंकियों ने, जो बताया जा रहा है कि तीन की संख्या में थे, उन्होंने घात लगाकर बीजेपी के कार्यकर्ता राकेश पंडिता की उस समय हत्या कर दी जब वो अपने बेटी के साथ एक दोस्त के घर जो है वो मिलने के लिए गए हुए थे। ये तस्वीर आप देख रहे हैं, ये बीजेपी के काउंसलर हैं और बीजेपी के बड़े लीडर भी माने गए हैं कश्मीर घाटी में। यहाँ पर ये आप दूसरी तस्वीर जो है वो देख सकते हैं, रविंदर रैना के साथ उनकी ये तस्वीर जो है वो इस समय वायरल हो रही है, क्योंकि जितने भी शीर्ष नेता हैं कश्मीर घाटी में बीजेपी के, उनकी तरफ से और जम्मू में भी जितने बीजेपी के लीडर्स हैं उनकी तरफ से कठोर शब्दों में इसकी निंदा की गई है और ये कहा गया है कि जो दोषी हैं, जो आरोपी हैं, उनको किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा। आतंकी लगातार कहीं ना कहीं इस तरह के प्रयास पहले भी कर चुके हैं और कश्मीर घाटी के अंदर कई बार इस तरह से बीजेपी के नेताओं को निशाना बना चुके हैं। अब ये नई घटना जो है वो कोविड 19 के फेज़ टू के बाद जो है वो सामने आ रही है और अपने आप में अत्यंत दुखद, अत्यंत निंदनीय घटना ये सामने है, क्योंकि पिछले दो महीनों से अगर हम बात करेंगे तो इक्का दुक्का अगर जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ कश्मीर घाटी में हुई है वो भी सुरक्षा बलों की तरफ से अगर कहीं कोई आतंकी घेरे में पड़ गया हो उसको निस्तो नाबूद करने के लिए ये कार्रवाई सुरक्षा बलों की तरफ से की गई होगी। लेकिन आतंकियों की तरफ से की गई ये कार्रवाई करीबन डेढ़ दो घंटे में, डेढ़ दो महीने के बाद जो है ये पहली बड़ी घटना जो है वो सामने आ रही है। त्राल वो इलाका है जो लश्कर तैयबा और हिजबुल मुजाहिदीन और जैश ए मोहम्मद, यानी कि ये साउथ कश्मीर का वो इलाका है जो इन तीनों संगठनों का गढ़ माना जाता है। जैश ए मोहम्मद इस इलाके में कई बड़ी आतंकी वारदातों को अंजाम दे चुका है और पुलवामा जैसे हमलों को भी इस इलाके के अंदर जो साउथ कश्मीर में पड़ता है वहां पर अंजाम दिया जा चुका है। अब जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक इनकी बेटी जो इनके साथ बताई जा रही है वो सीरियसली इंजर्ड है। करीबन शाम का समय था जब इस फायरिंग की घटना को, गोलीबारी की घटना को आतंकियों की तरफ से अंजाम दिया गया है और गंभीर अवस्था में राकेश पंडिता को जब अस्पताल के लिए ले जाया जा रहा था तब उन्होंने दम तोड़ दिया और उनका निधन जो है वो अस्पताल पहुंचने से पहले ही हो गया, ये बताया जा रहा है। इस समय बताया जाता है कि उनके साथ, क्योंकि वो काउंसलर थे उस इलाके के और उनके साथ दो पीएसओ जो हैं वो सरकार की तरफ से नियुक्त किए गए थे, लेकिन जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक वो दोनों पीएसए पीएसओ जो हैं उस वक्त उनके साथ मौजूद नहीं थे जब वो अपनी बेटी के साथ अपने फ्रेंड के घर, अपने फ्रेंड से मिलने के लिए गए थे। अब कहीं ना कहीं इस बात को लेकर भी सवाल खड़े होंगे, क्योंकि ये सवाल पहले भी जो है वो कई बार खड़े हो चुके हैं, क्योंकि आज कई बार जो हमने देखा है कि आतंकी पूरी रैकी कर रहे हैं। रैकी करने के बाद पूरा सर्वे कर रहे हैं। सर्वे करने के बाद घात लगाया जा रहा है और ये देखा जा रहा है कि कितने बजे से लेकर कितने बजे के बीच जो बीजेपी के लीडर्स हैं या फिर जो आतंकियों के टारगेट पर लीडर हैं, उनके साथ पीएसओ होते हैं या फिर नहीं होते हैं। ये पिछले कई हमलों में इस ट्रेंड को देखा गया है कि जब पीएसओ या तो आराम कर रहे होते हैं, जब अपने उन नेताओं के साथ में मौजूद नहीं होते हैं, तभी आतंकियों की तरफ से घात लगाकर हमला किया जाता है। अब क्या इसमें कहीं कुछ मिली भगत होती है? क्या कहीं पर कुछ ऐसे संदेश गुप्त तौर पर पास किए जाते हैं जिससे आतंकियों को यह पता चल जाता है कि इस समय जो लीडर आतंकियों के निशाने पर है वो सीधे तौर पर अगर देखा जाए तो इस समय पुलिस की सुरक्षा के घेरे में मौजूद नहीं है। और ऐसे में आतंकियों को और ज़्यादा सहूलियत हो जाती है कि वो सीधे तौर पर अपने निशाने पर आए हुए जो व्यक्ति है उस पर हमला कर कर उनको सीधे तौर पर नुकसान पहुंचाया जा सके। इससे पहले कई बार हमने देखा कि कई बार जो है वो आतंकी घटने, आतंकी घटना जो है वो कश्मीर घाटी में इस तरह से हुई है। और ख़ासतौर पर ये ट्रेंड जो सेट किया गया है, बीजेपी के जो कार्यकर्ता हैं वो कहीं ना कहीं इस पूरे घटनाक्रम में जो आतंकियों की तरफ से हमले हो रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं सामने नजर आ रहे हैं। अब इस पर निश्चित रूप में बवाल मचना तय है, क्योंकि एक बार फिर आतंकियों ने अपनी पकड़ दिखाते हुए, अपनी मौजूदगी दर्शाते हुए ये हमले को अंजाम दिया है और बीजेपी के लीडर पर सीधे तौर पर हमला बोला गया है। अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर के डीजीपी की तरफ से एक बयान आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि अब गिने चुने आतंकी जो हैं वो कश्मीर घाटी में बचे हैं और बहुत जल्द सुरक्षा बल उन आतंकियों का भी खात्मा कर कर इस पूरी कश्मीर घाटी को, पूरे जम्मू कश्मीर को आतंक से मुक्त करवा लेंगे। लेकिन आतंकियों को कहीं ना कहीं ये संदेश जो है वो भाया नहीं है और हो सकता है कि डीजीपी के इसी बयान के विपरीत जाकर उन्होंने एक मैसेज देने के लिए इस तरह से ये समय चुना। रात का समय, जब रात होने वाली थी, शाम के बाद जब रात होती है, उस समय को चुना गया और सीधे तौर पर बीजेपी इस समय जो सेंटर में पार्टी, जिस पार्टी की सरकार है जम्मू कश्मीर में, जिसके लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, मतलब कि लेफ्टिनेंट गवर्नर तो सबका होता है, लेकिन इस समय वो उसी पार्टी से ताल्लुकात रखते हैं बीजेपी के पूर्व लीडर रह चुके हैं, उनके मंत्री उनके कोटे से रह चुके हैं, लेकिन इस समय वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के तौर पर जम्मू कश्मीर के अंदर सर्व कर रहे हैं, इसलिए वो सबके गवर्नर होंगे। लेकिन कहीं ना कहीं एक झुकाव जो है वो हमेशा राजनीतिक पार्टियों के जो नुमाइंदे होते हैं उनकी अपनी पार्टी की तरफ हमेशा होती रह होती है, चाहे वो कितने भी बड़े पद पर नियुक्त ना हो जाएं, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बीजेपी से हैं और इस समय वो सबके प्रधानमंत्री हैं, लेकिन फिर भी बीजेपी पार्टी के प्रति उनका एक खास दिलचस्पी, खास रवैया जो है वो हमेशा से रहता है। लिहाजा हम बात कर रहे थे राकेश पंडिता जी की। राकेश पंडिता वो शख्सियत हैं जिनसे मैं एक दो बार शायद पहले मिल चुका हूं। बीजेपी हेडक्वार्टर में ही उनसे मुलाकात हुई थी, लेकिन बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी बातचीत नहीं हुई थी। अब जिस तरह से म्युनिसिपल काउंसलर के इलेक्शंस हुए थे उसमें वो काउंसलर बनकर चुन के आए थे और कहीं ना कहीं आतंकियों ने ऐसी शख्सियत जो बुलेट के खिलाफ बैलेट को तरजीह देते हुए कश्मीर घाटी में अपना सिक्का जमाने की कोशिश कर रहे थे, अपनी पहचान बनाने की कोशिश कर रहे थे, वो सीधे तौर पर इस समय कश्मीर घाटी में आतंकियों के निशाने पर हैं। और ऐसा ही काम जो है वो पहले हमने देखा कि अजय पंडिता जो कांग्रेस के सरपंच थे और अब ये काउंसलर राकेश पंडिता, इन पर जो है वो सीधे तौर पर जो है वो हमला बोला गया है और हमला बोलकर सीधे तौर पर उनकी हत्या की गई है। अब इस हत्या का बदला भी जल्द से जल्द लेना होगा, क्योंकि आतंकियों को किसी भी हालत में जीतने नहीं दिया जा सकता है। और हम सीधे तौर पर यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि एक तरफ बीजेपी ने ऐलान किया है कि जो दोषी होंगे उनको बख्शा नहीं जाएगा, वहीं दूसरी तरफ उस पूरे इलाके को सुरक्षा बलों ने कॉर्डन कर लिया है और कॉर्डन करने के बाद वहां पर लगातार इस समय सर्च चल रही है उन हमलावरों के खिलाफ। लेकिन यह हमला जो है वो पूरी प्लानिंग के साथ होता है और ऐसा माना जाता है कि कहीं ना कहीं हमलावर इतनी आसानी से पकड़ में नहीं आएंगे। अब पुलिस को बारीकी से इस पर जांच पहचान करनी पड़ेगी, उन पीएसओ से भी पूछताछ करनी होगी जो उस समय उनके साथ मौजूद नहीं थे, जिनकी ड्यूटी थी कि चौबीसों घंटे जब वो घर से बाहर निकलते हैं तो साया के रूप में उनके साथ हमेशा बने रहना चाहिए, क्योंकि पीछे भी हमने देखा कि कई पीएसओ का हाथ जो है वो अपने लीडर्स को मरवाने को लेकर हमेशा से रहा है। और सीधे तौर पर अगर हम बात करेंगे तो इस समय एक बड़ा हमला हम कहेंगे और राकेश पंडिता जो बीजेपी के काउंसलर थे उनकी हत्या की गई है। पुलिस ने उस पूरे इलाके की घेराबंदी कर ली है और उन आतंकियों की तलाश जो है इस समय चल रही है। सुबह होने पर ही आगे और ज्यादा स्पष्टता जो है वो कहीं ना कहीं हमें मिल पाएगी कि आखिरकार क्या कुछ इस समय जो है वो हो रहा है।
पूरी घटना जो है वो सामने आई है और आतंकियों को सीधे तौर पर चेतावनी भी दी गई है और साथ-साथ में ये भी कहा गया है, ये भी कहा गया है कि आतंकी इस हमले में बचकर नहीं जा पाएंगे, क्योंकि ये एक बड़ा हमला है और कोरोना काल के बाद निश्चित रूप में जिस तरह से आतंकी एक बार फिर अपना गढ़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उस इलाके के अंदर अपनी दोबारा से पहचान तो उनकी बनी हुई है, लेकिन अपनी मौजूदगी दर्ज कराने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि हाल ही में डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस की तरफ से ये डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस की तरफ से ये कहा गया था कि अब कश्मीर घाटी में ये अब बहुत सारे आतंकी जो हैं वो सुरक्षा बलों ने मार गिराए हैं और अब गिने चुने आतंकी जो हैं वो इस समय कश्मीर घाटी के अंदर बचे हुए हैं और लगातार उनकी तलाश जो है वो सुरक्षा बल कर रहे हैं। और सुबह जब ऑपरेशन को आगे बढ़ाया जाएगा, जो कॉर्डन लगाया गया है उसको आगे बढ़ाया जाएगा, तब ये जानकारी स्पष्ट रूप में सामने आएगी कि आखिरकार इस समय कितने तादाद में आतंकी जो थे वो मौजूद थे, क्योंकि जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक तीन की संख्या में आतंकी जो थे वो राकेश पंडिता की हत्या करने के लिए पहुंचे थे और उन्होंने घात लगाकर इस हमले को अंजाम दिया है। ये बताया जा रहा है कि उनकी बेटी जो है वो भी इस पूरे हमले में हम जो है वो बुरी तरह से जख्मी हुई हैं। और ये जो पूरा हमला हुआ है वो त्राल का इलाका, जो साउथ कश्मीर का इलाका माना जाता है, उस इलाके के अंदर ये पूरी घटना, इस पूरी घटना को जो है वो अंजाम दिया गया है आतंकियों की तरफ से। और आतंकी जो हैं वो इस हमले को अंजाम देने के बाद सीधे वहां से निकल जाने में कामयाब कहीं ना कहीं होते हुए नजर आए हैं, क्योंकि पुलिस ने अब घेराबंदी जरूर की है और घेराबंदी कर कर वहां पर उन आतंकियों की तलाश जो है वो लगातार पुलिस की तरफ से की जा रही है। और पुलिस जो है, न केवल पुलिस बल्कि आर्मी, सीआरपीएफ, सुरक्षा बल जो हैं वो इस समय बड़ी तादाद में उस इलाके के अंदर घेराबंदी कर कर बैठे हुए हैं और ये तलाश कर रहे हैं कि जल्द से जल्द उस इलाके के अंदर जो आतंकी छिपे हुए हैं, जिन्होंने इस हमले को सीधे तौर पर अंजाम दिया है, उन आतंकियों को नेस्तनाबूद किया जाए, मार गिराया जा सके। लेकिन रात होने के वजह से इस ऑपरेशन पर ज़्यादा प्रोग्रेस हो गया ऐसा नहीं माना जा रहा है, क्योंकि रात में अक्सर सुरक्षा बलों के जो ऑपरेशंस होते हैं उनको हॉल्ट पर डाल दिया जाता है और जब सुबह सूरज की पहली किरण निकलती है तो उसके बाद ये सारे ऑपरेशन जो हैं वो तेज गति के साथ आगे बढ़ाए जाते हैं। लेकिन उम्मीद यही है कि इस हमले को जिस प्लानिंग के साथ इस हमले को अंजाम दिया गया है तो आतंकी इतनी आसानी से पुलिस की पकड़ में आने वाले नहीं है। पुलिस को पुलिस को इसके लिए काफ़ी वर्कआउट करना पड़ेगा। हालांकि इस तरह के हमलों को पहले पुलिस सुलझा चुकी है और इस तरह के हमलों में बड़ी कामयाबी जो है वो पुलिस के पुलिस की तरफ से जो है वो मिल चुकी है। लेकिन फिलहाल ये एक किस्म का ब्लाइंड केस है। हालांकि ये जानकारी मिली है कि तीन आतंकी जो हैं उस इलाके के अंदर आए, उन्होंने सीधे तौर पर हमला किया। हमला कर कर राकेश पंडिता जो बीजेपी के काउंसलर हैं उनकी हत्या की, उनकी बेटी जो है उसको भी गंभीर रूप से जख्मी की। इस समय जो जानकारी मिल रही है कि उनकी बेटी जो है वो अस्पताल में इस समय जिला उपचार जो है वो चल रहा है, उनका उपचार किया जा रहा है ताकि उनकी ज़िंदगी को बचाया जा सके। लेकिन राकेश पंडिता जो हैं वो ज़िंदगी और मौत की लड़ाई को ज़्यादा लंबा नहीं खींच पाए और अपनी लड़ाई जो है मौत के साथ उन्होंने हार ली और शहादत हासिल की है। अब बीजेपी के जितने भी बड़े लीडर हैं वो सीधे तौर पर कड़े शब्दों में इस पूरे हमले की न केवल निंदा कर रहे हैं बल्कि ये भी कह रहे हैं कि ऐसे आतंकियों को अब किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा और ख़ास तौर पर जो आतंकी इस ऑपरेशन के अंदर शामिल थे, इस हमले के अंदर शामिल थे, जिसमें बीजेपी के एक लीडर पर सीधे तौर पर हमला करना था, तो वो ऑपरेशन जो है उस उस हमले को जो है वो हर हालत में जो आतंकियों की तरफ से किया गया है उसको न केवल विफल बनाया जाएगा बल्कि उनको बाकायदा माकूल जवाब जो है वो दिया जाएगा। क्योंकि हमेशा से देखा गया है कि जब आतंकी अपनी एक मौजूदगी दर्ज कराने के लिए इलाके के अंदर जब भी किसी भी तरीके से आतंकी हमला करते हैं और उसमें खास तौर पर जो राजनीतिक पार्टियां हैं, जो पॉलिटिकल किलिंग्स होती हैं, जो पॉलिटिकल नुमाइंदे होते हैं, उनकी कहीं ना कहीं हत्या कर कर वो एक ऐसा मैसेज देना चाहते हैं जिससे लोगों के अंदर डर पैदा हो, लोगों के अंदर भय पैदा हो और लोग डर कर पॉलिटिकल पार्टीज ज्वाइन करने से कतराएं। क्योंकि आतंकी नहीं चाहते हैं कि कश्मीर घाटी में किसी भी तरीके से जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो पनपें, जो डेमोक्रेसी है, लोकतंत्र है, वो किसी भी कीमत पर पनपे। इसीलिए लगातार हम ये देख रहे हैं कि जो आतंकी संगठन है वो इसीलिए ज़्यादा तौर पर अब जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको अपना निशाना बनाते हैं और निशाना बनाते हुए सीधे तौर पर उन पर हमला किया जाता है जो एक पहचान रखते हों कश्मीर घाटी के अंदर। इस समय हम कोशिश करेंगे हमारे संवाददाता जो मीर इमरान शेख जो हैं कश्मीर घाटी से, उनसे बात करने की और और अधिक जानकारी उनसे हासिल करने को लेकर हम बातचीत करेंगे कि आखिरकार क्या कुछ सूरत हाल जो है इस समय उस इलाके के अंदर है और कैसे इस ऑपरेशन को अब आगे बढ़ाया जा रहा है, क्योंकि इस समय जो हालात हैं वो बेहद ज़्यादा वहाँ पर गमगीन हैं, लोगों के अंदर गुस्सा भी है, लोग अपने नेताओं को लेकर कहीं ना कहीं बेहद ज़्यादा सतर्क रहते हैं और बीजेपी जिस तरह से अब तेजी के साथ आगे बढ़ती हुई जा रही है। इमरान शेख इस समय हमारे साथ हमारे संवाददाता मौजूद हैं, उनसे और अधिक जानकारी लेंगे कि, कि इस हमले को किस तरह से अंजाम दिया गया। इमरान, आपको मेरी आवाज आ रही है?
बिल्कुल बिल्कुल।
इमरान, क्या कुछ जानकारी, क्योंकि शाम का समय बताया जा रहा है, बताया जा रहा है कि तीन लोग जो थे हथियारबंद, जिन्होंने रवि पंडिता जो बीजेपी के काउंसलर थे त्राल इलाके से, उस समय इनकी हत्या की गई जब इनके पीएसओ, जो दो पीएसओ इनको दिए गए हैं, वो इनके साथ मौजूद नहीं थे। क्या कुछ जानकारी आपके पास इस समय?
रमन, सबसे पहले बता दूं, let me correct you, उनका नाम जो है राकेश पंडिता है और जो बीजेपी के काउंसलर थे त्राल बाला इलाके से साउथ कश्मीर का पुलवामा डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, जहां पे नामालूम बंदूक बरदारों ने जो है अंधाधुंध गोलियां चला के जो है इसमें म्युनिसिपल काउंसलर को अपनी जिंदगी की जंग हारनी पड़ी। लेकिन शुरू और इसमें साथ साथ में जो एज पर इसमें जो ये दोस्त के साथ मिलने जा रहे थे त्राल के इलाके में श्रीनगर के अंदर, इनको जो है अकोमोडेशन दी गई थी और इनके साथ में पीएसओस भी थे, बट इन्होंने जो है पीएसओस को नकारा था अपने साथ ले जाने की वजह से, जिसकी वजह से जो है ये इस अटैक में अपनी जिंदगी की जंग हार गए। और साथ ही साथ में जो महिला इसके अंदर इस अटैक के अंदर जो है इंजर्ड हुई है, वो इनके दोस्त की बेटी है आसफा मुश्ताक। सोर्सेज के हवाले से नाम बताया जा रहा है कि आसफा मुश्ताक उनका नाम है, जो इस अटैक में इंजर्ड हुए और उनको जो है एसएमएचएस हॉस्पिटल रवाना किया गया है इलाज मुआलजत के लिए। और साथ ही साथ में अगर आपको याद दिलाना चाहेंगे कि इस अटैक के अंदर जो एज पर सोर्सेज के मुताबिक खबर आ रही है कि इस अटैक के पीछे टीआरएफ जो एक नई तंजीम पिछले साल बनी थी, उसने क्लेम की है इसके अटैक की जिम्मेदारी उन्होंने ली है। तीन मिलिटेंट आईजीपी कश्मीर के मुताबिक तीन आइडेंटिफाइड मिलिटेंट जो है इस अटैक में इन्वॉल्व थे, लेकिन आईजीपी की कंफर्मेशन का इंतजार रहेगा कि क्या वाकई में टीआरएफ जो है उनका इस अटैक के पीछे हाथ है या किसी और तंजीम का। अभी जाके उन पीएसओ से भी पूछताछ डेफिनेटली चली होगी तब, जिसके बाद जो है पुलिस ने ऑफिशियली रेपुटेड वायर्स के साथ बात करते हुए ये कहा कि इन्होंने अपने पीएसओ को डिनाई किया था अपने साथ उठाने की वजह के लिए, जिसकी वजह से जो है ये हादसा पेश आया। लेकिन
इमरान, ये भी जानना चाहेंगे क्योंकि हाल ही में डीजीपी दिलबाग सिंह साहब का कश्मीर में एक बयान आया था, उन्होंने कहा था कि बड़ी कामयाबी जो है सुरक्षा बलों को मिली है आतंकवादियों को ख़त्म करने में लेकर, और बहुत गिने चुने आतंकवादी जो हैं वो अब कश्मीर घाटी में मौजूदगी जिनकी जो है वो देखी जा रही है। तो कहीं ना कहीं आतंकवादियों की तरफ से एक पलटवार भी हो सकता है, एक जवाबी कार्रवाई भी हो सकती है डीजीपी को जवाब देने के लिए कि अभी भी हमारी मौजूदगी है, अभी भी हम कश्मीर घाटी में मौजूद हैं।
देखिए रमन, अगर आ, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि शुरुआत में अगर देखें, जैसे आपने कहा, वो डीजीपी का भी कहीं से भी गलत नहीं है। हमने देखा पिछले साल लगातार बैक टू बैक बड़े से बड़े मिलिटेंट्स, बड़े से बड़े ऑपरेशन कमांडर्स जो है डिफरेंट ऑपरेशन, डिफरेंट एनकाउंटर्स के अंदर मारे गए। चाहे हिजबुल मुजाहिदीन की बात करें, चाहे लश्कर तैयबा की बात करें, अल बदर की बात करें, जैश मोहम्मद की बात करें, हर एक मिलिटेंट आउटफिट को जो है पिछले साल बड़े झटके देखने को मिले। और इस साल की भी इनफैक्ट अगर बात करें, इस साल भी जो है कंटिन्यूअसली हमने देखा कि शुरुआत में अगर देखें बड़े मिलिटेंट्स, बड़े कमांडर्स जो है डिफरेंट ऑपरेशंस के अंदर मारे गए। तो ये रिक्रूटमेंट की अगर बात करें, मिलिटेंट रिक्रूटमेंट की, क्यों मिलिटेंसी अभी भी कश्मीर के अंदर यह हादसा होते रहते हैं, तो जो पीछे से इस मिलिटेंट मिलिटेंसी मिलिटेंट रिक्रूटमेंट कराते हैं या स्पॉन्सरशिप होती है, कैसे इसमें इन्वॉल्वमेंट होती है, नए लोगों को भी इसमें या नए युवाओं को भी जो है इस मिलिटेंट सी में जो है ज्वाइन कराते हैं, जो ऑलरेडी कुछ।
इमरान, आप हमारे साथ बने रहिए। मैं कोशिश कर रहा हूं कि एक बार अगर रविंदर रैना से इस पर हमारी कुछ प्रतिक्रिया जो है वो मिल सके और उनसे बात करने की मैं कोशिश करता हूं। आप हमारे साथ बने रहिएगा, आपसे हम बात पूरी जानकारी जो है आगे भी हासिल करेंगे कि अब क्या कुछ सूरत हाल वहां पर बने हुए हैं। तो फिलहाल आप हमारे साथ बने रहिए। कोशिश करेंगे रविंदर रैना से बातचीत करने को लेकर और ये जानकारी हासिल करने के लिए आखिरकार क्या कुछ स्थिति जो है इस समय कश्मीर घाटी में उस इलाके के अंदर बनी है जहां पर आतंकियों ने उनके एक और नेता की निर्मम हत्या जो है वो कर दी है। तो फिलहाल जानकारी हासिल करने की हम कोशिश कर रहे हैं। अगर उनका फ़ोन पिक होता है, उठता है, तो हम निश्चित रूप में उनसे बात करने की कोशिश करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार क्या कुछ सूरत हाल वहाँ पर रहे। लेकिन फ़िलहाल वो फ़ोन उठाने के लिए तैयार नहीं है। उनके दूसरे नेता जो हैं कविंद्र गुप्ता, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, जो पूर्व डिप्टी सीएम भी रह चुके हैं। लेकिन फ़िलहाल एक बड़ी दुखद खबर जो है वो सामने आ रही है, क्योंकि रात के लगभग साढ़े बारह साढ़े ग्यारह पौने बारह बजे का टाइम इस समय हो रहा है और ऐसे में लगभग सब सोने के कगार पे होते हैं, सोने की तैयारी कर रहे होते हैं। ऐसे में फ़ोन उठाना। कविं कविंदर जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। कविंदर जी, एक और दुखद समाचार जो सामने आ रहा है कि आपके एक और बीजेपी के काउंसलर जो हैं, बीजेपी के लीडर राकेश पंडिता, उनकी निर्मम हत्या आतंकियों की तरफ से कर दी गई है। क्या कुछ जानकारी आपके पास अभी तक पहुंची है और क्या कुछ कहेंगे इस हमले पर?
अभी जानकारी मिली है कि राकेश पंडिता जी जो त्राल में उनकी हत्या की गई है और कुछ अज्ञात मिलिटेंट्स ने उनको मारा है। वो अपने पड़ोसी के घर में थे, उसके पड़ोसी के घर में भी जो उनकी बेटी थी उनको भी कुछ चोटें पहुंची हैं। तो भारतीय जनता पार्टी के लोग लगातार तिरंगा उठा करके वहां चलते हैं, रा, राष्ट्रवाद की जो बातें हैं वो करते हैं, उसी के कारण से उनको निशाना बनाया जाता है। हालांकि मुझे लगता है कि कश्मीर में सुरक्षा बलों ने काफी अच्छा काम किया है, काफी मिलिटेंट्स को मार गिराया है, लेकिन बीच बीच में इस प्रकार की घटनाओं का होना वाकई में चिंता का विषय है। मैं उनके परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त करता हूं और पूरी जानकारी के आने के बाद ही मुझे लगता है कि सुरक्षा बलों ने उनको घेरा है और जल्द ही उनको मार भी गिराया जाएगा। लेकिन उनकी शहादत बेकार जाने वाली नहीं है। कश्मीर की परिस्थितियों में इस प्रकार के लोगों ने लगातार काम किया है, मैं उनकी शहादत को सलाम करता हूँ।
कविंदर जी, जो जानकारी मिल रही है कि उनको बतौर काउंसलर दो पीएसओ जो है वो अलॉट किए गए थे, लेकिन जब वो अपने दोस्त के घर जो त्राल का इलाका पड़ता है वहां पर विजिट करने के लिए गए थे, उस समय उनके वो दोनों पीएसओ जो थे वो उनके सामने मौजूद, उनके साथ मौजूद नहीं थे। और ये पहले भी कई घटनाओं को देखा गया है कि जिसमें पीएसओ जो हैं वो मौजूद नहीं होते हैं या फिर कहीं किसी काम से बाहर गए होते हैं, उस वक्त इस हमलों को अंजाम दिया जाता है। तो कहीं ना कहीं एक जांच का भी विषय बनता है पूरी तरह से।
देखो, ये बात पहले भी बिल्कुल जानकारी यही मिली है और इसको अपनी सिक्योरिटी जो सरकार ने दी है इसको लाइटली नहीं लेना चाहिए। कभी वो इस मौके का फायदा उठा करके ऐसे लोगों को निशाना बनाते हैं और आज यही फिर से जो पहले भी एक दो बार जो हमारे कार्यकर्ताओं का बलिदान हुआ है वो इसी तरह से हुआ है। जब सिक्योरिटी या तो कोई ऐसे लोग रहते हैं जो उनको पूरी जानकारी देते हैं तो कहीं ना कहीं सुरक्षा चूक तो हुई है, इसको मानना पड़ेगा, लेकिन पूरी घटना की जानकारी मुझे लगता है कि और जो स्पष्ट होगा तो उसके बाद कुछ कहा जा सकता है।
एक आखिरी सवाल सर आपसे पूछूंगा कि जिस तरह से अभी हाल ही में director general of police Dilbag Singh साहब का एक बयान सामने आया था और उसमें उन्होंने कहा था कि बड़ी सफलताएं जो हैं वो कश्मीर घाटी में आतंकवाद के खिलाफ जो है सुरक्षा बलों को मिली है, अब गिने चुने आतंकी जो हैं वो मौजूद रहे हैं कश्मीर घाटी के अंदर। तो आपको लगता है कि ये कहीं ना कहीं आतंकियों के तरफ से एक प्रतिक्रिया उनके इस बयान पर भी हो सकती है जो ये दर्शाने की कोशिश कर रहे हैं कि हम आज भी कश्मीर घाटी में मौजूद हैं और किसी जगह पर भी हम हमले को अंजाम दे सकते हैं। दूसरी तरफ अब सुरक्षा बलों ने दूसरी तरफ सुरक्षा बलों ने तो उस इलाके को कॉर्डन कर लिया है, लेकिन आप भी अपनी तरफ से उन आतंकियों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए देखिए आखिर मिलिटेंसी का कोई धर्म नहीं होता, मिलिटेंसी का कोई कुछ नहीं होता, लेकिन ये आज भी ये कहे कि बिल्कुल वहां पर समाप्ति हो गई है, ऐसा नहीं है। अभी भी अंडरग्राउंड और ओवरग्राउंड वर्कर्स वहां पर काम कर रहे हैं। बहुत से सरकारी मुलाजिम जो पिछले दिनों सरकार ने भी कहा था कि मिलिटेंट्स को हमेशा सपोर्ट करते हैं, तो काफी तीस पैंतीस चालीस साल से लगातार जो इस मिलिटेंसी का है, मुझे लगता है कि अंत, अंत तो होने वाला है, लेकिन इस प्रकार की जब घटनाएं होती है निश्चय ही दुख का विषय है। और सुरक्षा जो उनके साथ थी वो किस किन कारणों से उनको भेजा गया, ये सारी जानकारी जब मिलेगी उसके बाद ही कुछ मुझे लगता है एक्शन किया जा सकता है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बातचीत करने के लिए, इस पूरी जानकारी को हम हमसे जो है वो साझा करने के लिए। तो इमरान, जिस तरह से आपने सुना, इमरान आप सुन रहे हैं मेरे? तो शायद इमरान का भी फ़ोन जो है इस समय डिस्कनेक्ट हो गया है और सीधे तौर पर हम जो जानकारी आपके साथ साझा कर रहे थे, अब सुबह होने के बाद ही आगे की रणनीति जो है सरकार इन आतंकियों को खदेड़ने के लिए, इनका खात्मा करने के लिए क्या कुछ बनाती है, क्योंकि सीनियर अधिकारियों की तरफ से भी बयान जो हैं वो सुबह ही सामने आएंगे और उसके बाद पूरी घटना का बारे में जो है वो खुलासा होगा, पता चल पाएगा। लेकिन फिलहाल जो हमें सोर्सों सोर्सेज के मुताबिक से, जो सूत्र हमारे उसके मुताबिक से जो जानकारी मिली वो हमने आप तक साझा की है। फिलहाल यही उम्मीद रहेगा कि सुरक्षा बल जल्द इस पर कार्रवाई करेंगे और जल्द से जल्द उन सभी आतंकवादियों को मौत की नींद सुलाएंगे। बाकी के अन्य खबरों के लिए जुड़े रहें Jammu Ladakh vision के साथ। नमस्कार।